SSC Stenographer 2023 में जिनका Selection हुआ, उन सभी को बहुत बहुत बधाई हो। Document Verification आप सभी का बहुत ही जल्द होगा इस बार। तो Document Verification में कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको मैंडेटरी है कि आपको वहाँ पर लेकर के जाने ही जाने हैं, और अगर वो आप लेकर के नहीं जाते हैं तो फिर 100% चांसेस हैं कि आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपको टाइम भी नहीं दिया जाएगा कि हाँ भैया आप प्रूव करके दिखाओ, क्योंकि कुछ चीज़ें हैं जो कि बेसिक्स ही होती हैं और बच्चे वो गलती यहाँ पर कर देते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं अपने वीडियो को और देखते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने हैं। एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स आपको अपने सारे के सारे लेकर के जाने हैं, ध्यान रखिएगा ये सब के सब ओरिजिनल होने चाहिए। फॉर एग्जांपल टेंथ की मार्कशीट आपको लेकर के जानी है विथ सर्टिफिकेट। जो टेंथ आप पास करते हैं उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है, वो आपको वहाँ पर ओरिजिनल लेकर के जाना है। ट्वेल्थ की मार्कशीट एंड उसके साथ जो सर्टिफिकेट आपको मिलता है वो आपको लेकर जाना है। एंड ग्रेजुएशन की मार्कशीट आपको लेकर के जानी है जो थ्री इयर्स की होती है, और साथ में डिग्री भी आपको लेकर के जानी है। अगर आपके पास डिग्री नहीं है तो आप कॉलेज जा कर के प्रोविजनल डिग्री होती है उसको आप ले सकते हैं। ठीक है, और आपको टाइम मिल जाएगा आगे आपको ओरिजिनल वहाँ पे ऑफिस में शो करने के लिए। ठीक है, और ध्यान रखिएगा अगर आपने फॉर्म में मेंशन किया हुआ है कि आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं या फिर कर चुके हैं तो ही आपको ये डिग्री लेकर के जानी है, अदरवाइज़ यहाँ पे कोई इशू नहीं है, क्योंकि हमारी जो जॉब है स्टेनोग्राफर की वो है ट्वेल्थ पास, तो कोई उसमें इशू नहीं होगा। बट अगर आपने मेंशन किया है तो आपको लेकर के जाना ही जाना है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट है वो है आपका कास्ट सर्टिफिकेट या फिर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, यानी अगर आप किसी फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं या फिर कुछ कोई भी आपको इस तरह की डिसेबिलिटी है तो वो सर्टिफिकेट भी आपको लेकर के जाना है। प्लस आप कौन सी कास्ट से बिलोंग करते हैं वो सर्टिफिकेट भी वहाँ पे आपको लेकर के जाना है। इसमें आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जो भी बच्चे E W S, O B C या फिर S C S T category से बिलोंग करते हैं, आपके जो सर्टिफिकेट होने चाहिए वो क्रूशियल डेट के पहले के होने चाहिए। अगर क्रूशियल डेट से पहले के नहीं है तो फिर आपको वहाँ पे सीधा सीधा रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपको आगे को भी फर्दर अपॉर्चुनिटी आपको नहीं दी जाएगी, ध्यान रखिएगा इस बात को। और एससी और एसटी के लिए ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपका सर्टिफिकेट जो है वो तीन साल पुराना हो या फिर चार साल पुराना हो, पाँच साल पुराना हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका सर्टिफिकेट सिर्फ एक बार बनता है। लेकिन आपके लिए भी ये क्राइटेरिया है कि क्रूशियल डेट के पहले का बना होना चाहिए। ऐसा नहीं है क्रूशियल डेट मान लीजिए बारह दिसंबर है तो आपका तेरह दिसंबर का बना हुआ है या फिर बीस दिसंबर का बना हुआ है तो वो नहीं चलेगा, उसके पहले का होना चाहिए, आप किसी भी कैटेगरी के क्यों ना हो। और E W S and O B C में यह है कि क्रूशियल डेट से तीन साल पहले तक का बना होना चाहिए, उससे ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए और बाद का तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। बात आ रही है समझ में? तो ये कास्ट सर्टिफिकेट में आपको ये बात बहुत ही अच्छे से ध्यान रखनी है, और अगर आपका सर्टिफिकेट सेंट्रल का बना हुआ है तो और भी अच्छी बात है। जो थर्ड डॉक्यूमेंट्स है वो है आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड ओरिजिनल वहाँ पर लेकर के जाइएगा।
वहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी कि वो आपका एड्रेस मैच करेंगे, आपकी डेट ऑफ बर्थ मैच करेंगे, काफ़ी चीज़ें वो करते हैं वहाँ पे। तो ये दोनों चीज़ें आपके पास होना बहुत ज़रूरी है, आधार कार्ड और पैन कार्ड ध्यान से आपको लेकर के जाना है। जो चौथा डॉक्यूमेंट है वो है आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट। हालांकि इसकी ज़रूरत शायद आपको Document Verification के टाइम पर ना पड़े, लेकिन अगर आपके पास Document Verification के लिए कोई लेटर आता है, उसमें अगर उन्होंने ये मेंशन किया हुआ है कि आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेकर के जाना है तो आपको जाना पड़ेगा। ये वो मेंशन करेंगे कि आपको किससे साइन करवाना है, किससे नहीं करवाना है। ये सारी चीज़ें आपके उस अपॉइंटमेंट लेटर में या फिर आपका जो Document Verification के लेटर आएगा उसमें लिखी होंगी। तो जैसा भी लिखा होगा वैसा आपको फॉलो करके वही चीज़ आपको करनी है, ठीक है। तो ये फ़िलहाल ऑप्शनल है क्योंकि ये बेसिकली तब लिया जाता है जब ज्वाइनिंग कराई जाती है उस टाइम पे, पर फिर भी अगर मांगते हैं तो आपको लेकर के जाना है, ठीक है। अभी अभी फ़िलहाल के लिए इसको ऑप्शनल रखते हैं।
लास्ट जो है वो है उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी वर्किंग है, जैसे कि मान लीजिए आप ऑलरेडी Government Job कर रहे हैं, तो ये बात उनके लिए कि आपको अपने ऑफिस से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेकर के जाना है। इसका मतलब ये होता है कि ऑफिस को इस बात से कोई आपत्ति नहीं है कि आपने अपने जो भी एग्ज़ाम दिया है उसका वहाँ पे इंटीमेशन दिया हुआ है, ऑलरेडी उनको पता है और वो आपको यहाँ से जाने देंगे, उसमें उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसका मतलब ये है कि उनको कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं होगा कि आप डिपार्टमेंट छोड़ कर के आगे जाने वाले हैं या फिर आप Document Verification कराने जा रहे हैं, ठीक है। तो इसे नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपको ज़रूर ज़रूर लेकर के जाना है अगर आप ऑलरेडी वर्किंग हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। तो ये थी दोस्तों डिटेल्स। आई थिंक आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, आपकी जो भी डाउट्स होंगे वो सारे क्लियर हो गए होंगे। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है डीवी के टाइम, ठीक है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी लाइक करिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब करिएगा। कोई भी क्वेश्चन पूछना हो TELEGRAM GROUP का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके ज्वाइन कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।